तो इसके बाद का टूल है वैन टूल और इसका शॉर्टकट है W। वैन टूल के साइड में आपको एक छोटा एरो दिख रहा होगा। अगर मैं उस पर क्लिक करूँ तो आपको अलग अलग दो ऑप्शंस दिखाई देंगे। दूसरा ऑप्शन मतलब quick selection टूल। उस टूल को देखने से पहले हम वैन टूल को समझ लेते हैं। सबसे पहले मैं एक इमेज ओपन करता हूँ और जैसे ही मैं इमेज के ऊपर क्लिक करता हूँ, आप देख सकते हैं कि मैंने जिस कलर के ऊपर क्लिक किया, अभी सिर्फ इमेज के अंदर का वही कलर सिलेक्ट हो गया है। अभी कॉर्नर में थोड़ा कलर सिलेक्ट होना बाकी है, तो उसे सिलेक्ट करने के लिए मैं शिफ्ट का बटन प्रेस करूंगा। शिफ्ट प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं कि एक प्लस का आइकॉन आपके टूल के नीचे आ गया है। उसी के साथ मैं अगर ऑल्ट का बटन प्रेस करूं तो आपको अभी माइनस का आइकॉन दिखाई दे रहा होगा। उसका मतलब आप आपके सिलेक्शन को डीसिलेक्ट कर सकते हैं। वापस मैं शिफ्ट प्रेस करता हूँ। अभी अगर आप टॉप पैनल में देखते हैं तो आपको कौन से भी सिलेक्शन टूल में शिफ्ट प्रेस करने के बाद आपका प्लस होता है और उसी तरह ऑल्ट प्रेस करें तो माइनस होता है और ऑल्ट शिफ्ट प्रेस करने के बाद मल्टीप्लाई होता है। कौन से भी सिलेक्शन टूल में शिफ्ट, ऑल्ट और ऑल्ट शिफ्ट के बटन्स का यूज आप कर सकते हैं। ये बात आप ध्यान में रखिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी वैन टूल क्या करता है? Magic wand tool का यूज हम एक पर्टिकुलर कलर को सिलेक्ट करने के लिए करते हैं। अभी एग्जाम्पल के लिए मैंने इस कलर को सिलेक्ट किया है, पर अभी मुझे इस ब्लू के पोर्शन को भी सिलेक्ट करना है। तो मैं अगर इस पर क्लिक करूं तो आप देख सकते हैं सिर्फ वही कलर सिलेक्ट हुआ दिख रहा है। अगर हम टॉलरेंस वैल्यू बढ़ाते हैं तो देखते हैं क्या होता है। मैं इसी कलर पर वापस क्लिक करता हूँ और आप देख ही सकते हैं अभी वो ब्लू कलर के साथ उसके आजू बाजू के पोर्शन में ऑलमोस्ट सेम कलर दिखाई दिया, उस पोर्शन पे भी सिलेक्शन आ गया है। एग्जाम्पल के लिए मैं इधर सिलेक्ट करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये कलर तो सिलेक्ट हो ही गया है, उसी के साथ उसके आजू बाजू के भी कलर सिलेक्ट हो गए हैं। तो हम टॉलरेंस का वैल्यू को जो बाय डिफॉल्ट रखा होता है यानी 32 पर अगर कम करते हैं तो देखते हैं क्या होता है। मैं टॉलरेंस के वैल्यू को अभी कम करके 16 पर लाकर रखता हूँ और अभी सिलेक्शन आप देख ही सकते हैं कि पिछले टाइम के कंपैरिजन में ये सिलेक्शन बहुत छोटा हो गया है। अगर मैं टॉलरेंस को और कम करता हूँ, एग्जाम्पल के लिए मैं इसे 6 पर लाकर सेट करता हूँ या फिर मैं आपको दिखाने के लिए सेम जगह पर वापस क्लिक करता हूँ, तो आप अभी देख ही सकते हैं कि टॉलरेंस की वैल्यू कम होने की वजह से हमारा वैन टूल एक स्पेसिफिक कलर के शेड को सिलेक्ट करके सिर्फ उसी पर सिलेक्शन कर रहा है। जैसे मैंने आपको पहले बताया, बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू 32 पर होती है, पर हम इस सिलेक्शन को हमें चाहिए वैसे सेट कर सकते हैं। अभी टॉप पैनल में आपको एंटी एलियस और कंटीजियस ये दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे जो ऑलरेडी सिलेक्टेड है। तो इनके सिलेक्शन को मैं निकाल देता हूँ और अभी हम देखते हैं क्या होता है। मैं एग्जाम्पल के लिए सेम जगह पर क्लिक करता हूँ और अभी आप देख ही सकते हैं कि ये जगह पर भी सिलेक्शन हो गया है। उसी तरह से मैं अगर ब्लू के कलर पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि उस कलर के साथ इंस्ट्रूमेंट के अंदर को भी सिलेक्शन हो गया है।
अगर मैं अभी रेड के पोर्शन पर क्लिक करता हूँ तो अभी रेड कलर तो सिलेक्ट हो ही गया है, उसी के साथ उसके कैप के अंदर का भी रेड सिलेक्ट हो गया है। अगर मैं टॉलरेंस के वैल्यू को बढ़ा देता हूँ और वापस इसी कलर रेड कलर पर क्लिक करता हूँ तो आप अभी देख सकते हैं रेड के कलर के शेड्स को भी उसने सिलेक्ट किया है। तो इसका यूज हम एक पर्टिकुलर कलर सिलेक्ट करने के लिए कर सकते हैं, या मॉडल शूट्स में हम ज़्यादा करके ग्रे बैकग्राउंड यूज करते हैं। अगर हमें उससे सिलेक्ट करना है तो हम magic wand tool का यूज कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। उसी के साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना मत। मिलते हैं अगले वीडियो में।